Hello to all. Today's topic is uh, silicon control rectifier, and uh, this is Commander Industrial Electronics and Control. यहाँ पर हमारा जो ऑपरेशन है, रेक्टिफिकेशन है, तो वो हम लोग बहुत हाई वोल्टेज को और करंट को डील करते हैं, तो वो हमारा सिंपल डायोड से नहीं हो पाता है। जो सिंपल डायोड होता है वो पीएन डायोड होता है, उससे हम इसको हाई पावर हम उससे डील नहीं कर पाते हैं। तो हमें आ, एक थायरिस्टर की रिक्वायरमेंट होती है। थायरिस्टर सीरीज में एक आता है silicon controlled rectifier. तो हम लोग silicon controlled rectifier को आज पढ़ेंगे। पावर सेमीकंडक्टर्स कई होते हैं। First one is a power diode होता है, ये इसमें दो लेयर होती हैं, this this one is a P and this one is a N. P type और एन टाइप के दो सेमीकंडक्टर को अगर ऐड करते हैं तो हमारा नॉर्मल पावर डायोड बनता है, और इसमें दो लेयर होती हैं और इसमें थोड़ा सा as compare normal diode to power diode हम लोग ज़्यादा पावर को थोड़ा सा हैंडल कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है। फिर आता है पावर ट्रांजिस्टर। इसमें तीन लेयर्स होती हैं, या तो हमारी तीन लेयर पी एन पी होगी या एन एन पी एन होगी, करेक्ट। हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे ये एन पी एन है कि पी एन पी है, क्योंकि दो ही हैं ट्रांजिस्टर अपने पास, या तो पी एन पी होगा या एन पी एन होगा। तो यहाँ पर हमें ये देखना है, जो ये एरो होता है, ये एरो जो बना है, ये हमारा एरो पी टू एन जाता है। ये जो हेड होता है ये एन पर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पी लिख देंगे और यहाँ पर हम एन लिख देंगे और यहाँ पर हमारा एन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो इस टर्मिनल पर होता है यानी कि एमीटर पे जो होगा वही हमारा कलेक्टर पर भी होगा। तो ये हो गया हमारा एन पी एन। अगर हम देखें कि यहाँ पर आ, अगर एरो हमारा कहीं इस तरह से होता, इस तरह से, तो P इधर हो जाता, N इधर हो जाता और P अगेन इधर हो जाता। क्यों? क्योंकि कलेक्टर और एमीटर सेम सेमीकंडक्टर से बनते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पावर ट्रांजिस्टर। इसमें तीन लेयर हो गई। तीन लेयर हमारी इस तरह से हो सकती हैं, पी एन पी इधर, N P N, ये तीन टर्मिनल हो गए, ये कलेक्टर हो गया, एमीटर हो गया, and this one is a base, ये बेस हो गया, ये कलेक्टर हो गया और ये एमीटर हो गया, ठीक है। इस तरह से हमारे दोनों ट्रांजिस्टर यहाँ पर <coughs> दोनों टाइप के ट्रांजिस्टर हमारे कंप्लीट होते हैं, पावर ट्रांजिस्टर जो हैं। अब आता है हमारा थायरिस्टर, जो हमारा थायरिस्टर के अंदर ही आता है हमारा scr। यहाँ पर जो हमारा थायरिस्टर होता है वो हमारी फोर लेयर्स होती हैं, clear, P N P N. अब यहाँ पर नॉर्मल डिस्क्राइब किया गया है पी एन पी एन चार लेयर डायोड एक्सप्लेन कर दिया गया है, जिसमें से तीन जंक्शन बनेंगे, जे वन, जे टू और जे थ्री, तीन जंक्शंस बनेंगे। और इसका जो रिप्रेजेंटेशन होता है वो हमारा कुछ इस तरह का होता है। ये हमारा गेट को रिप्रेजेंट करता है, this one is a anode and this this one is a cathode. कहीं कहीं पर सी से भी मेंशन करते हैं, कहीं कहीं पर के से भी मेंशन करते हैं, दोनों से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Thyristor device can convert and control large amount of power in AC or DC system while using very low power for control. यहाँ पर हमें ये चीज़ समझनी है कि ये कह रहा है कि thyristor device thyristor device can convert and control large amount of power, क्योंकि यहाँ पर जो पावर होती है यानी कि वोल्टेज होती है और करंट होती है अप्रॉक्सीमेट थाउजेंड्स में होती है, five thousand volt, one thousand ampere current, and frequency भी बहुत ज़्यादा होती है। जो इसमें हम हैंडल करते हैं वो फ्रीक्वेंसी वो किलो हर्ट्स में होती है। और यहाँ पर एक चीज़ जो हमारे घरों में जो पावर हमारे घरों में जो पावर सप्लाई आती है उसकी पावर रेटिंग होती है 240 volt to 200 to 240 volt, ये हमारा वोल्टेज है। जो हमारी करंट होती है, जो हमारी करंट होती है वो होती है हमारी one to fifteen ampere, one to fifteen ampere. जो हमारी फ्रीक्वेंसी होती है वो 50 हर्ट्ज होती है, ये जो 50 हर्ट्ज़ है किसी किसी कंट्री पे 60 हर्ट्ज़ पर भी आ, काम किया जाता है। जैसे यूएसए है वो 60 हर्ट्ज़ पे काम करता है, जापान है वो 50 हर्ट्ज़ एंड 60 हर्ट्ज़ दोनों फ्रीक्वेंसी पे काम करता है। इंडिया में बेसिकली 50 हर्ट्ज़ पे ही काम किया जाता है क्योंकि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी का ओरिजिन किया था वो ब्रिटिशर्स ने किया था, तो उनके पास जो इक्विपमेंट्स थे, जो उनकी पावर जनरेशन की फ्रीक्वेंसी थी वो 50 हर्ट्ज़ थी। तो आई थिंक इंडिया में भी 50 हर्ट्ज़ ही रह गया, ठीक है। इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है अगर हम 50 हर्ट्ज़ यूज़ करें या 60 हर्ट्ज़ यूज़ करें, कोई डिवाइसेस में, कोई कंपोनेंट्स में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। डिपेंड करता है कि हमारा पावर का जनरेशन किस फ्रीक्वेंसी पे हो रहा है। तो इंडिया में पावर का जनरेशन 50 हर्ट्ज़ पे हो रहा है। हम लोग अब चेंज नहीं कर सकते हैं, अगर चेंज आ, करना पड़ जाए तो पूरा का पूरा सेटअप, ट्रांसफार्मर जितना भी है हमें सब चेंज करना पड़ेगा, तो आई थिंक वो इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो पावर का जनरेशन जो हमारे घरों में आता है वो वोल्टेज की रेटिंग रहती है two two hundred volt to two forty volt, fluctuation रहता है, एक्यूरेट वोल्टेज नहीं आता है। और करंट में देखते हैं तो वो वन टू फिफ्टीन डिपेंड करता है कि हमारा डिवाइस कौन सा है, उसी के अकॉर्डिंग करंट को विड्रॉ कर लेता है। फ्रीक्वेंसी फिक्स रहती है फिफ्टी हर्ट्ज। और यहाँ पर ये जो हम लोग यूज कर रहे हैं थायरिस्टर डिवाइस, थायरिस्टर डिवाइस की रेटिंग रहती है five thousand volt, one thousand ampere, one thousand hertz, ठीक है। इसको वन के भी लिख सकते हैं, वन किलो हर्ट्ज। इस पावर रेटिंग से हम, इस पावर रेटिंग को हम लोग हैंडल करते हैं, वो कहलाता है एस सी आर, ठीक है। एस सी आर के थ्रू हम इसको हैंडल करते हैं, ठीक है। Thyristor device can convert and control large amount of power. This one is a power supply. तो इसको हम लोग किसके थ्रू हैंडल करेंगे? एस सी आर के थ्रू। अब कह रहा है in AC and DC system, ठीक है, दोनों में हैंडल करते हैं एस सी आर के through he. While using very low power for control, यहां पर इस चीज को समझना है कि ये क्या कह रहा है, while using very low power, यहां पर यूज कर रहा है कि very large amount of power, दोनों में डिफरेंस है। क्या होता है कि जब हम एस सी आर को ऑपरेट कराते हैं, ठीक है, एस सी आर को ऑपरेट कराने के लिए, उसको चालू करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए, ट्रिगर करने के लिए, तीनों तीनों चारों वर्ड एक ही हैं। इन सभी चीज़ों को स्टार्ट करने के लिए या ट्रिगर करने के लिए हमें बहुत स्मॉल अमाउंट का पावर रिक्वायरमेंट होता है। ये नहीं कि इसको बहुत ह्यूज पावर की रिक्वायरमेंट हो। अगर ह्यूज पावर की रिक्वायरमेंट होगी तो हमारे लिए एस सी आर बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये देखना है, नेक्स्ट क्या है, thyristor family इंक्लूड्स क्या क्या इसके अंडर आता है? इसके अंदर आता है silicon control switch, correct. Second one gate turn off thyristor, triac, diac, silicon control switch and MOS control switch. इनमें डिफरेंस क्या होता है? इनमें बहुत स्मॉल अमाउंट का डिफरेंस होता है। यहाँ पर किसी में पावर करंट ज़्यादा ऑपरेट करने के लिए हमें आज़ादी मिल जाएगी, लिबर्टी मिल जाएगी। किसी में हमें वोल्टेज ज़्यादा मिल जाएगा, किसी में हमें फ्रीक्वेंसी कम और ज़्यादा मिल जाएगी। तो इस तरह से इसमें थोड़ा थोड़ा सा वेरिएशन रहता है। किसी में स्विचिंग स्पीड बहुत हाई होगी, ठीक है, एक्चुअली में फ्रीक्वेंसी यहाँ पर ज़्यादा है, तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर हमारा जो स्विचिंग स्पीड है वो बहुत हाई होनी चाहिए। अगर स्विचिंग स्पीड हाई नहीं होगी तो उसमें नॉइस जनरेशन आ जाएगा, क्लटर नॉइस आ जाएगी। क्लियर? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। S C R has three, S C R has three basic state. तीन स्टेट होती हैं किसकी? एस सी आर की। पहली होती है reverse blocking mode state, reverse blocking mode और ऑफ स्टेट। इसमें क्या है कि हमारा जो एस सी आर होता है वो रिवर्स बायसिंग होती है उसमें। अभी हम लोग बायसिंग चेक करेंगे, देखेंगे कैसे होती है। I think हम लोगों ने जो बेसिक एनालॉग में पढ़ा था biasing, reverse biasing, forward biasing, no biasing, तो ये वहाँ पर क्लियर होगी, मगर मैं दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगा बायसिंग क्या होती है। ठीक है, रिवर्स ब्लॉकिंग मोड और off state, second one is a forward blocking mode और off state, and third one is a forward conduction mode और ऑन स्टेट।
Suraj मैं फोर लेकिन सर का नेट चल रहा है। तो कहता नेट वाला ना तो सब साथ में कोड बैकअप मेरा फिर ऑफ नेट चल रहा है ना तो वही।
क्लियर? अब हम लोग बायसिंग को मैं क्लियर कर देता हूं क्या होता है। जैसे हमारा ये मान लीजिए ये हमारा पी एन पी एन, ये फोर लेयर हमारा एक कंपोनेंट है। अगर इसमें हम कोई भी बैटरी का कनेक्शन प्रोवाइड नहीं करते हैं, this is called a no biasing. Clear? अगर हम इसमें ये प्लस पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, तो अगर P को पॉजिटिव से कनेक्ट कर देते हैं और N को नेगेटिव से कनेक्ट कर देते हैं तो ये आ जाता है हमारा किसमें, फॉरवर्ड बायसिंग में। क्लियर? अब इसी को अगर हम इस पैटर्न पे कनेक्ट कर देते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव। तो यहाँ पर ये जो P टर्मिनल है ये नेगेटिव से कनेक्टेड है और N टर्मिनल हमारा पॉजिटिव से कनेक्टेड है, तो ये किसमें आ जाएगा, रिवर्स बायसिंग में। क्लियर, बायसिंग क्लियर हो गई। नो बायसिंग, कोई बैटरी नहीं कनेक्टेड है, नो बायसिंग। अगर यहाँ पर हमारा P पॉजिटिव से कनेक्टेड है तो फॉरवर्ड बायसिंग, और हमारा P नेगेटिव से कनेक्टेड है तो रिवर्स बायसिंग। ये सभी के केस में सिमिलर रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, चाहे हमारा कंपोनेंट कोई भी यूज करें। अगर हम यहाँ पर <clears throat> दो टर्मिनल भी यूज करते हैं, ओ सॉरी दो ट्रांजिस्टर यूज करते हैं, तो भी हमारा ये नो बायसिंग का केस है। अगर हम इसको हटा दें यहाँ से, P और N लिख दें, ये नॉर्मल डायोड है। अगर इसमें हम पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्ट कर देंगे तो ये भी हमारा फॉरवर्ड बायस सी कहलाएगा। क्लियर, तो बायसिंग में कोई चेंज नहीं आने वाला है। ठीक है, तो हम लोग एक एक कर कर एससीआर के जो हैं हमारे मोड्स जिसमें कंडक्शन होता है एससीआर का, वो हम लोग यहाँ से देखेंगे। ठीक, यहाँ पर थोड़ा सा चेंजमेंट हुआ है लो डोपिंग में। लो डोपिंग मीन्स कि यहाँ पर इम्प्योरिटी कम मिलाई गई है। तो अगर यहाँ पर टेन टू द पावर एक एट एटम silicon के होंगे और वन एटम थ्री या फाइव ग्रुप के एटम होंगे, तो ये कहलाएगी लो डोपिंग, मतलब इसमें हमने डोपिंग कम की है। ठीक है, अगर इसमें हम हाई डोपिंग करते हैं, ठीक है, अगर हम हाई डोपिंग करते हैं means ten to the power three atom silicon के लिए और वन एटम थर्ड या फिफ्थ ग्रुप के लिए, तो हमारा क्या होगा, यहाँ पर ये कहलाएगी हाई डोपिंग। ठीक, ये कहलाएगी हाई डोपिंग, ये कहलाएगी लो डोपिंग, ये मॉडरेट डोपिंग है। Ten to the power five atom silicon के हैं, वन एटम हमारा थर्ड ग्रुप या फिफ्थ ग्रुप के एलिमेंट्स होंगे। तो अगर हम हाई डोपिंग कर रहे हैं, यहाँ पर हाई डोपिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमें क्या लेना पड़ेगा, P प्लस। क्या डिजाइन होगा, P प्लस। अगर कहीं पर P प्लस लिखा हुआ है या N प्लस लिखा हुआ है, इट मीन्स कि इसकी डोपिंग कैसी है, बहुत हाई है। अगर माइनस लिखा हुआ है P माइनस, ये ये पूरा माइनस होगा, ये इस तरह से ये पूरा माइनस होगा। P की पावर माइनस है या N की पावर माइनस है, इट मीन्स ये लो डोपिंग है। कोई भी नहीं है पावर, ना प्लस है ना माइनस है, तो इसमें मॉडरेट डोपिंग है, नॉर्मल। अब यहाँ पर कहीं कहीं पर लिख, लिखा हुआ दिखेगा P plus plus, it means doping level और हाई है। P माइनस और डोपिंग लेवल कम है, ठीक है। जितने भी ज़्यादा लगाते जाएंगे उसी हिसाब से वो डोपिंग हाई और लो होती रहेगी। अगर कुछ भी नहीं लगा है तो मॉडरेट हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि लो डोपिंग, यहाँ पर लो डोपिंग है अगर, तो डिप्लीशन लेयर इंक्रीज कर जाएगी। डिप्लीशन लेयर कैसे इंक्रीज कर जाएगी, जैसे हमारा ये एस सी आर है, ठीक है। अब यहाँ पर P plus N minus P N plus, ठीक है, ये है, ये हमारा एस सी आर डिजाइन हो रहा है। तो अगर इस, इसमें हम बायसिंग ऐड करते हैं तो यहाँ पर क्या कह रहा है, P प्लस, इट मीन्स इसकी डो, डोपिंग लेवल कैसी है, हाई डोपिंग है। अगर हाई डोपिंग है, यहाँ पर एट होगा और यहाँ पर थ्री होगा, ठीक है, ये आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा। तो अगर यहाँ पर हाई डोपिंग है, ठीक है, one is to ten to power three है, तो यहाँ पर क्या होगा, डिप्लीशन लेयर, ये डोपिंग हाई है तो डिप्लीशन लेयर क्या होगी, डिप्लीशन लेयर डिक्रीज कर जाएगी। तो इसकी डिप्लीशन लेयर हमारी बहुत ही पतली बनने वाली है, ठीक है, ये डिप्लीशन लेयर बिल्कुल पतली बनने वाली है। ये P और N के बीच में डिप्लीशन लेयर बनेगी, जहां पर P और N दोनों डिफ्यूज कराए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर नहीं बनेगी, जो सोचो कि यहाँ पर बने, यहाँ पर नहीं बनेगी। क्यों नहीं बनेगी, क्योंकि यहाँ पर ये लेयर नहीं है, लेयर अटैच नहीं हो रही, ये ओहमिक कॉन्टैक्ट है। यहाँ पर एक वायर होगा, वो यहाँ पर ऐड किया जाएगा, तो इसको बोलते हैं ओहमिक कॉन्टैक्ट। क्लियर। अब यहाँ पर N माइनस है, तो N minus means low doping है, तो लो डोपिंग के केस में इसकी डिप्लीशन लेयर कैसी होगी, बढ़ जाएगी। यहाँ पर भी डिप्लीशन लेयर बढ़ी हुई होगी। यहाँ पर अब क्या है, P मॉडरेट होगी, ना ज़्यादा बहुत कम होगी ना बहुत ज़्यादा होगी। यहाँ पर क्या है, N प्लस, N प्लस के केस में क्या है, यहाँ पर हाई डोपिंग है, डिप्लीशन लेयर डिक्रीज कर जाएगी, तो यहाँ पर डिप्लीशन लेयर क्या हो जाएगी, बिल्कुल पतली सी हो जाएगी। क्लियर। ये P वाले में मॉडरेट रहेगी और N प्लस में डिक्रीज कर जाएगी। तो इसकी डिप्लीशन लेयर इस साइड हमारी क्या है, लो है, डिप्लीशन लेयर पतली है, यहाँ पर हाई है, यहाँ पर हाई है, यहाँ पर मॉडरेट है, यहाँ पर मॉडरेट है और यहाँ पर लो है। तो अगर इसको देखा जाए तो कौन सी डिप्लेशन लेयर ज़्यादा बड़ी होगी? देखो हाई और मीडियम, अगर हम लो को डिजाइन कर दें वन, लो को डिजाइन कर मतलब, अ, अ, नोटेशन प्रोवाइड कर दें, लो को वन, मॉडरेट को टू, हाई को थ्री। तो अगर यहाँ पर क्या है L plus H it means four, यहाँ पर क्या है H प्लस एम फाइव, यहाँ पर क्या है M plus L, M means two and L means one, यानी कि थ्री है। तो सबसे बड़ी डिप्लीशन लेयर किसकी समझ में आ रही है? This one. अब हमारा यहाँ इसी डिप्लीशन लेयर में इलेक्ट्रॉन्स का जो मूवमेंट होगा, जंक्शन का क्रॉसिंग होगी, वो यही दिक्कत करेगा। कौन सा? जंक्शन जे टू। ये हो गया जंक्शन जे वन और ये हो गया जंक्शन जे थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिप्लीशन लेयर हमारी कैसे बनेगी और कैसे डिसाइड करेंगे कि कितनी छोटी होगी कितनी बड़ी होगी, वो through the doping concentration decide होती है। क्लियर? अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। A reverse blocking mode of off state और off state, reverse blocking mode. अब हम लोग यहाँ पर डिजाइन कर लेंगे अपना एस सी आर। क्लियर? ये हमारा एस सी आर डिजाइन हो रहा है, पी एन पी एन। इसकी डोपिंग हम हाई रखते हैं, फर्स्ट लेयर की डोपिंग हाई रखते हैं, और ये हमारा जे वन हो गया, ये जे टू हो गया और ये जे थ्री हो गया। P, P plus N minus, इसकी, अ, जो डोपिंग रखते हैं वो हमारी कैसी रहती है, एल, अ, हाई डोपिंग रहती है। इसकी, अ, इसमें डोपिंग हमारी, अ, हाई रहती है, इसमें लो रहती है, इसमें मॉडरेट रहती है, इसमें भी हाई रहती है। क्लियर? ये हो गया। अब हम यहाँ से इसको बायसिंग के लिए भेज देते हैं। इसको हमने कनेक्ट कर रखा है रिवर्स बायसिंग में। क्लियर? ये रिवर्स बायसिंग में है। अब दूसरी चीज हमें यहाँ पर डिजाइन करनी होगी पोलैरिटी। पोलैरिटी कैसे डिजाइन करेंगे? ये माइनस है तो यहाँ पर कौन सा चार्ज आएगा? माइनस, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस। अब हम यहाँ चेक कर लेंगे, देखो प्लस है, ये पॉजिटिव से कनेक्टेड है, और ये माइनस है, ये माइनस से कनेक्टेड है। क्लियर? तो ये हमारी पोलैरिटी डिसाइड हो गई। अभी डिप्लीशन लेयर डिसाइड नहीं हुई है, ठीक है। डिप्लीशन लेयर कैसे डिसाइड करेंगे? डिप्लीशन लेयर डिसाइड करने वाले हैं हम लोग।
इस डोपिंग कंसंट्रेशन से। तो यहाँ पर कैसी है ये, हाई डोपिंग, हाई डोपिंग है। डोपिंग हाई होने के कारण यहाँ डिप्लीशन लेयर कैसी होगी, पतली सी होगी डिप्लीशन लेयर। यहाँ पर माइनस है तो डिप्लीशन लेयर बड़ी होगी, यहाँ पर भी डिप्लीशन लेयर बड़ी होगी। यहाँ पर ये, ये जो हमारा P है ये मॉडरेट होगी, ना पतली होगी ना मोटी होगी, ठीक है। और यहाँ पर ये N, ये हमारा मॉडरेट था तो ये भी हमारी डोपिंग हमारी नॉर्मल मॉडरेट होगी। ये N प्लस है, N प्लस के केस में क्या बताया था, मतलब हाई डोपिंग है, हाई डोपिंग में डिप्लीशन लेयर पतली हो जाएगी, ठीक है। अब हमारा ये डिप्लीशन लेयर डिजाइन हो गई है, ये तीनों पोलैरिटी डिसाइड हो गई है, P plus N minus P और N। ये हमारा पूरा जो SCR है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमने यहाँ पर इसको क्या किया, रिवर्स बायसिंग में किया, ठीक है। रिवर्स बायसिंग में जैसे ही हम लोग इस, इसको रिवर्स बायस में करेंगे तो ये वाला जो जंक्शन है J one junction, J one junction किस में चला जाएगा, P पॉजिटिव से नहीं कनेक्टेड है, नेगेटिव से कनेक्टेड है, P हमारा नेगेटिव से कनेक्टेड है कहें, ठीक है। तो ये हमारा जंक्शन रिवर्स बायस में आ जाएगा, क्लियर। क्यों, P माइनस से कनेक्टेड है, N देखा जाए तो पॉजिटिव से कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये किस में आ गया, रिवर्स बायस में आ गया। अब सेकंड वाले को देखते हैं, N और P, N नेगेटिव से कनेक्टेड है, P पॉजिटिव से कनेक्टेड है, तो ये आ जाएगा फॉरवर्ड बायस में। दिस वन P और N, P नेगेटिव से कनेक्टेड है, N पॉजिटिव से कनेक्टेड है, तो ये आ गया रिवर्स बायस में, क्लियर। ये वाला जंक्शन हमारा रिवर्स बायस है, ये फॉरवर्ड बायस है, ये रिवर्स बायस में। तो देखा होगा कि जब हमारा कोई जंक्शन फॉरवर्ड बायस में आता है तो कंडक्शन हमारा स्टार्ट हो जाता है, रिवर्स बायस में कंडक्शन हमारा स्टॉप हो जाता है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स हमारे मूव करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होगा हमारा आ, हमारे SCR में, वो कैसा होगा, इस जंक्शन से इलेक्ट्रॉन नहीं पास होंगे और इस जंक्शन से इलेक्ट्रॉन पास होंगे। क्यों? क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस में, रिवर्स बायस में ब्लॉक करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये, यहाँ पर ब्लॉकिंग होगी, ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करने लगेगा, ये भी ओपन सर्किट की तरह बिहेव करने लगेगा और ये क्लोज सर्किट की तरह बिहेव करने लगेगा, ठीक है। तो इसका एक दूसरा डायग्राम बनाते हैं, दिस वन, ठीक है। ये क्लोज सर्किट है, ये ओपन सर्किट है, ये भी ओपन सर्किट है, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन्स हमारे जब मूवमेंट स्टार्ट होगी, हमारी इलेक्ट्रॉन्स की जो मूवमेंट स्टार्ट होगी तो यहाँ से आएगी तो यहाँ पर ब्लॉक करेगा, यहाँ पर ब्लॉक करेगा, यहाँ पर पास नहीं होने देगा। तो ये हमारा ऑफ स्टेट की तरह बिहेव करेगा, ऑफ स्टेट की तरह, ऑफ स्टेट के, इसलिए इसको बोलते हैं रिवर्स ब्लॉकिंग मोड। ये रिवर्स बायस में कनेक्टेड है और ये ब्लॉक कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। तो इसलिए इसको बोलते हैं हम रिवर्स ब्लॉकिंग मोड, क्लियर। जो हमारी करंट फ्लो होती है वो हमारी नेगेटिव नेगेटिव टू पॉजिटिव जाती है, ठीक है। तो इस तरह से ब्लॉक करेगी, तो इसमें ब्लॉक करेगी, फिर अगर मान लो कुछ इलेक्ट्रॉन पहुंच भी गए तो ये तो पास कर देगा, फिर यहाँ पर ब्लॉक हो जाएगा। क्लियर? ये हमारा यहाँ पर ये रिवर्स ब्लॉकिंग का ऑपरेशन कंप्लीट होता है, ठीक है, क्लियर है। अब हम लोग बढ़ जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट स्लाइड क्या कह रहा है? नेक्स्ट स्लाइड हमारा कह रहा है, कह रहा है forward blocking mode, forward blocking mode. तो देखो अब हमें करना क्या है, इसको फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करने के लिए हम लोग इसको फॉरवर्ड बायस में कर देते हैं। यहाँ पर ये हमने कनेक्ट कर दिया फॉरवर्ड बायस में। ये P प्लस सेम रहेंगे सारे। अब ये जो जंक्शंस हैं, अब हमें देखना है कि जंक्शन J1 है, ये जो जंक्शन हमारा J1 था, ये हमारा जंक्शन J1 किस में आ जाएगा, फॉरवर्ड बायस में। कैसे? P पॉजिटिव से कनेक्टेड है और N नेगेटिव से कनेक्टेड है, तो ये फॉरवर्ड बायस में आ गया। N और P, N पॉजिटिव से कनेक्टेड है, P नेगेटिव से कनेक्टेड है, ये आ गया रिवर्स बायस में। दिस वन P पॉजिटिव से कनेक्टेड है, N नेगेटिव से कनेक्टेड है, ये आ गया फॉरवर्ड बायस में, ठीक है। ये फॉरवर्ड बायस में, ये रिवर्स बायस में और ये फॉरवर्ड बायस में। कौन सा? J1 forward, J2 reverse और J3 फॉरवर्ड, ठीक है। इसकी बायसिंग हमने कर ली। अब बायसिंग करने के बाद जब हम लोग इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन स्टार्ट करते हैं, इलेक्ट्रॉन करंट का फ्लो देखते हैं, तो करंट हमारी फ्लो होना स्टार्ट करेगी नेगेटिव टू पॉजिटिव। जब ऐसी फ्लो करना स्टार्ट करेगी तो ये तो हमारा फॉरवर्ड बायस में है, तो ये तो हमारा किसमें किस तरह बिहेव करेगा, ये हमारा बिहेव करेगा क्लोज सर्किट की तरह, ठीक। और ये हमारा ओपन सर्किट की तरह और ये अगेन क्लोज सर्किट की तरह, ये पॉजिटिव नेगेटिव, ये हमारा क्लोज सर्किट की तरह फॉरवर्ड बायस में है। ये हमारा जो J1 था, ये J2 था, ये J3 था, ठीक है। J1 हमारा फॉरवर्ड बायस की तरह, J2 हमारा रिवर्स बायस की तरह, तो ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा। J3 हमारा फॉरवर्ड बायस की तरह। तो इस तरह से हमारा ये जो हमारा SCR है वो हमारा इस तरह से कंडक्शन स्टार्ट करेगा, बट ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन नहीं होगा और ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या देखेंगे, हमें SCR को कंडक्ट कराना है, ऑन स्टेट पर लेकर आना है। अभी भी ये हमारा किसमें ऑफ स्टेट में चल रहा है, अभी हमें इसको लेके आना है ऑन स्टेट में, ताकि हम इससे कुछ इससे कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करा सकें, एप्लीकेशन निकाल सकें, कुछ ये हमारा हमारे लिए कुछ काम कर सके। अभी नहीं काम कर रहा है, अभी तो ये यहाँ पर यहाँ पर फ्लो ही नहीं होगा, यहाँ पर रुक जाएगा करंट, इलेक्ट्रॉन्स रुक जाएंगे, ये इसको ब्लॉक करेगा। अब इसको कैसे ब्लॉक, अ, स्टार्ट कराएं, अब नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट स्लाइड में आते हैं हम लोग। नेक्स्ट स्लाइड क्या कह रहा है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड और ऑन स्टेट। इस स्टेट में हमारा एस सी आर ऑन होना स्टार्ट हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। वो कैसे हम देखते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने कुछ वोल्टेज अप्लाई किया था, ठीक है, मान लीजिए एक्स वोल्टेज अप्लाई किया था, बाकी चीज़ें सब सेम रहेंगी, सिमिलर, कोई चेंजमेंट नहीं होगा इस डायग्राम में। फॉरवर्ड, क्योंकि फॉरवर्ड बायस में ही कनेक्टेड है, फॉरवर्ड बायस कोई नया आ, इसमें नहीं होगा, सिमिलर रहेगा। कह रहा है in this mode S C R has reach to into conduction, इसमें कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। कैसे? ये हमारा फॉरवर्ड बायस में था J one junction, J two junction reverse bias में था, J three junction forward bias में था। ये हमारी बायसिंग स्टार्ट हो गई थी, बायसिंग हो गई थी, पोलैरिटी डिजाइन हो गई थी, और यहाँ पर हमें डोपिंग कंसंट्रेशन पता कर लिया था। ये हाई डोपिंग था, लो डोपिंग थी, मॉडरेट और यहाँ पर हाई, ठीक है। यहाँ पर जो वोल्टेज था उस वोल्टेज को हम बढ़ाना स्टार्ट करते हैं, राइज करना स्टार्ट करते हैं। जैसे ही इस वोल्टेज को राइज करना स्टार्ट करेंगे, ये जो हमारी डिप्लीशन लेयर थी, इस डिप्लीशन लेयर में यहाँ पर एक फील्ड जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी और वो फील्ड हमारी कुछ इस तरह से एक दूसरे की तरफ टच होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब जब ये फील्ड हमारी स्टार्ट हो जाएगी टच करना, तो ये फील्ड एक दूसरे को टच करेगी और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा तो ये एस सी आर हमारा वर्किंग कंडीशन पे आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हमारा जे वन जंक्शन हमारा क्लोज स्विच की तरह बिहेव कर रहा था, क्लोज सर्किट की तरह बिहेव कर रहा था, और जो जे थ्री जंक्शन था ये भी हमारा क्लोज सर्किट की तरह बिहेव कर रहा था। यही हमारा जो जे टू जंक्शन था ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा था। तो इसको हमने थ्रू द वोल्टेज, वोल्टेज को इंक्रीज कराया, वोल्टेज इंक्रीज कराते गए कराते गए कराते गए, एक टाइम ऐसा आया जो दोनों फील्ड डिफ्यूज हो गई और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन स्टार्ट हो गया। यहाँ इस तरह से हमारा फॉरवर्ड कंडक्शन मोड यहाँ पर कंप्लीट होता है और ये हमारा एस सी आर कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में। एक्चुअली में जो डायोड है तो उसको ऑन होने के लिए, ऑफ होने के लिए कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं होती है। यहाँ पर एक ड्रॉबैक भी आता है। ड्रॉबैक ये आता है कि एक इसमें टर्मिनल और होता है, ठीक है, एक टर्मिनल और होता है जिसको हम लोग बोलते हैं गेट। यहाँ पर एक गेट टर्मिनल भी होता है। तो होता क्या है कि जो नॉर्मल यहाँ पर वोल्टेज है, हमारे घरों में वोल्टेज अवेलेबल रहता है 240 वोल्ट, और इसको जो वोल्टेज रिक्वायर्ड रहता है वो कम से कम रिक्वायर्ड रहता है 2000 वोल्ट। तो ये हमारे घरों में एस सी आर को हम अपने घर में ऑपरेट नहीं करा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे घर में ऑपरेट, जो ऑपरेटिंग वोल्टेज है 240 वोल्ट है और इसको चाहिए 2000 वोल्ट। तो ये नॉर्मल लेबोरेटरी में भी इतना वोल्टेज रिक्वायर्ड नहीं रहता है। तो इसको हम एस सी आर को चालू करने के लिए जो ये गेट है, इस गेट में एक नॉर्मल स्मॉल अमाउंट का वोल्टेज प्रोवाइड कर देते हैं तो हमारा ये एससीआर ट्रिगर करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। वो ट्रिगरिंग का पार्ट है। ट्रिगरिंग जो वर्ड है इसका मतलब है कि एससीआर को ऑन कैसे करना है, ऑन, ठीक है। अब यहाँ पर हमने, मैंने बताया कि वोल्टेज को इंक्रीज कर देंगे, ऑन हो जाएगा। इतना वोल्टेज हमारे घरों में नहीं अवेलेबल होगा, हर जगह इतना वोल्टेज नहीं होगा, तो उसको, उसको हमें एससीआर को ऑन कराना है, एससीआर को ऑन कराना है तो हमें यहाँ पर वोल्टेज प्रोवाइड करना पड़ेगा। इतना वोल्टेज है नहीं हमारे पास, तो एक अल्टरनेटिव व्यवस्था सोचनी पड़ेगी हमें यहाँ कि कैसे इसको ऑन किया जाए। तो उसको ऑन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, गेट पर हम लोग इस तरह से बायसिंग कर देते हैं। कैसी? फॉरवर्ड बायसिंग। तो ये जो ये इसमें ये गेट ट्रिगरिंग मैंने कर दी है, ये जो मैंने ये, ये सेटअप तैयार कर दिया है, that is called the gate triggering. इसी में बहुत सारी ट्रिगरिंग होती हैं, कई तरह से एससीआर को हम ऑन कर सकते हैं ईजिली। तो पहला तो आता है वोल्टेज ट्रिगरिंग। वोल्टेज ट्रिगरिंग क्या होती है? वोल्टेज ट्रिगरिंग वही है कि यहाँ पर वोल्टेज को आप बढ़ा दीजिए बहुत सारा, एससीआर कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो उसमें जो बड़ी लेबोरेटरी है जहाँ पर वोल्टेज अवेलेबल है वहाँ तो हो सकता है, नॉर्मल जगहों पर हमारा ये वोल्टेज ट्रिगरिंग पॉसिबल नहीं है। अब नेक्स्ट आता है गेट ट्रिगरिंग। गेट ट्रिगरिंग के केस में क्या होगा, यहाँ पर इसको फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट कर देंगे तो ये पॉजिटिव होने के कारण, ये पॉजिटिव टर्मिनल होने के कारण ये इसको पॉजिटिव कर देगा और ये हमारा यहाँ पर ये जो पी टर्मिनल है इसको क्या करेगा, यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज को और इंक्रीज कर देगा, इंक्रीमेंट करा, करा देगा, ताकि हमारा क्या होगा, यहाँ पर जो पोलैरिटी है वो रिवर्स बायसिंग की पोलैरिटी है, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव की वजह से इधर पॉजिटिव होगी और इधर नेगेटिव होगी, इधर पॉजिटिव होगी और इधर नेगेटिव होगी, इधर पॉजिटिव होगी, इधर नेगेटिव होगी। तो ये जो नेगेटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज आ करके इसको नलीफाई कर देगा और यहाँ पर इसकी डिप्लीशन लेयर को और घटा देगा, घटने की वजह से कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर? तो वहाँ पर उतना हमें वोल्टेज बढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर इसके बाद आता है D B upon D T. D B upon D T का मतलब derivative of the voltage with respect to time. यहाँ पर जो वोल्टेज है उस वोल्टेज को एक टाइम के साथ फिक्स करके हम उसको चेंज कराते हैं तो भी हमारा एस सी आर यहाँ पर कंडक्ट करना स्टार्ट कर देगा। फिर इसके बाद आती है थर्मल ट्रिगरिंग। थर्मल ट्रिगरिंग का मतलब ये होता है कि उसका जो एस सी आर, जो एस सी आर है हमारा, उसमें थर्मल चेंज लेके आ जाएं, टेम्परेचर का वेरिएशन दे दें, ताकि यहाँ पर ये जो जे टू जंक्शन है ये हमारा कंडक्शन मोड में आ जाए, यानी कि क्लोज स्विच की तरह बिहेव करने लगे और ये हमें एस सी आर को ऑन करने में हेल्प कर दे। तो ये that is called the thermal triggering. अब इसके बाद आते हैं लाइट ट्रिगरिंग। तो लाइट ट्रिगरिंग का मतलब वही है थर्मल ट्रिगरिंग। इसमें हम यहाँ पर ये जे टू जंक्शन पर एक लाइट इंसिडेंट करा दें, जब बहुत सारी लाइट आएगी तो यहाँ पर क्या होगा, फोटॉन्स स्ट्राइक करेंगे। फोटॉन स्ट्राइक करने की वजह से वहाँ का टेम्परेचर जो है थर्मल है, थर्मल टेम्परेचर है, यानी कि थर्मल कंडक्टिविटी है वो बढ़ जाएगी और इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर? तो ये हमारी ट्रिगरिंग है। ट्रिगरिंग का मतलब एस सी आर को ऑन करने के कितने मेथड हैं, वो ये पांच तरीके के मेथड होते हैं: voltage triggering, gate triggering, D B upon D T triggering, thermal triggering और लाइट ट्रिगरिंग।
मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट स्लाइड में क्या कह रहा है, कह रहा है एस सी आर कम्यूटेशन। ये एस सी आर चालू भी अपनी मर्जी से नहीं होता है और बंद भी अपनी मर्जी से नहीं होता है। तो इसको बंद करने के भी तरीके होते हैं। इसको हमें बंद करने का कितने तरीके हैं, दो। एक है नेचुरल कम्यूटेशन। नेचुरल कम्यूटेशन के मतलब उसमें क्या है कि आप उसको एनोड और कैथोड की बैटरी हटा दीजिए, बिल्कुल हटा दीजिए तो वो बंद हो जाएगा, अदरवाइज वो कंडक्शन मोड में रहेगा। तो ऐसा तो नहीं है कि हमारा आ, कोई एस सी आर कहीं पर लगा हुआ है उससे पूरा सर्किट से हम बैटरी निकालें फिर लगाएं, तो this is a very typical process. तो इसको नहीं, नेचुरल कम्यूटेशन तो कंफर्टेबल नहीं है, ठीक है। दूसरे हैं फोर्स कम्यूटेशन। फोर्स कम्यूटेशन में कई आते हैं, class one, class B, class C, D, E, पांच तरीके के होते हैं। उनमें से करते यही चीज़ें हैं। फर्स्ट वन क्या करते हैं, by removing anode current. Anode current को कट कर दो through the switch, clear. Reverse biasing, यानी कि उसको रिवर्स बायस में कनेक्ट कर दो तो वहाँ पर एस सी आर हमारा क्या होगा, बंद हो जाएगा। Third, negative supply applied at gate. जो अभी गेट टर्मिनल था, गेट टर्मिनल को हमने यहाँ से, ये गेट टर्मिनल था और यहाँ से मैंने इसको फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट कर दिया था, क्लियर। ये हमारा कैथोड था और इधर हमारा एनोड हुआ करता था। ये हमारा एस सी आर अगर बना लें तो ये हमारा पी पी एन एन, ये प्लस माइनस प्लस, ये हमारा एस सी आर बन गया और ये हमारा कैथोड हो गया, ये एनोड हो गया। तो अगर हम इसमें ये जो बैटरी कनेक्टेड है, ये प्लस और माइनस, ये फॉरवर्ड बायस में कनेक्टेड है, फॉरवर्ड बायस में, अगर इसको रिवर्स बायस में कर दें, क्लियर, तो अगर हम इसको रिवर्स बायस में करते हैं तो ये नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। अब देखो ये पी नेगेटिव से कनेक्टेड है, जैसे ये पी नेगेटिव से कनेक्टेड है तो ये वाली जो लेयर है डिप्लीशन लेयर, इसको इंक्रीज करके और कर देगा, यहाँ से कर देगा। अब जब ये डिप्लीशन लेयर बढ़ जाएगी तो इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन हमारा रुक जाएगा और ये एस सी आर बंद हो जाएगा, ठीक है। तो बाय रिमूविंग एनोड करंट, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो करंट है ये ये वाली करंट है, फॉरवर्ड बायस में होगा तभी कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो ये एनोड करंट है, तो यहाँ आप एक स्विच लगा लीजिए और इस स्विच के थ्रू इसको ओपन कर दीजिए, एनोड करंट हटा दी तो ये ऑटोमेटिक एस सी आर बंद हो जाएगा। सेकंड कह रहा है रिवर्स बायस में, तो इसको यहाँ पर रिवर्स बायस में डाल दो, तो जब रिवर्स बायस में डाल देंगे तो बहुत सारे जंक्शन हमारे रिवर्स बायस में आ जाएंगे और ये कंडक्ट करना बंद कर देगा। अब आते हैं हम लोग एडवांटेजेस में। एडवांटेजेस एडवांटेज एडवांटेज में क्या है कि it can handle large voltage, current and power, clear. ये बहुत ज़्यादा हैवी करंट को, वोल्टेजेस को और पावर, यानी कि दोनों मिलाकर हम उसको पावर बोल सकते हैं, तो वोल्टेज और करंट दोनों को बहुत लार्ज अमाउंट में वोल्टेज और करंट को हैंडल करता है। इसमें क्या है कि अगर हमारी करंट का फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, जब हम लोग ग्रिड से, जो हमारी पावर ग्रिड होती है जहाँ से पावर का जनरेशन होता है, वहाँ पर हम हम ये एस सी आर जैसे कंपोनेंट्स को यूज करते हैं, तो वहाँ पर बहुत हैवी करंट होती है और वोल्टेज होती है, इलेवन थाउजेंड के वी की लाइन होती है, ठीक है। तो वहाँ पर हम ये एस सी आर का यूज़ लेते हैं, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा करंट और वोल्टेज रहता है, ठीक है। The voltage drop across the conducting S C R is small, ठीक है। Voltage drop, voltage drop means कि जो वोल्टेज होता है हमारा, यानी कि रिवर्स बायस में लीकेज करंट जिसे बोलते हैं, यानी कि जो हमारा करंट फॉरवर्ड फॉरवर्ड बायस में जा रहा है उसके अगेंस्ट में कुछ इलेक्ट्रॉन पास हो जाते हैं, यानी कि वेस्टेज ऑफ करंट, ठीक है, वेस्टेज ऑफ वोल्टेज यहाँ पर बहुत कम होता है, सिंपल सी लैंग्वेज में समझे तो। This will reduce the power dissipation in the S C R. Power का डिसिपेशन, जो पावर हमारी खर्च होती है एस सी आर को ड्राइव करने में, वो बहुत स्मॉल पावर होती है। Easy to turn on, easy to turn on तो नहीं कह सकते यहाँ पर, नॉर्मल केस में हम ट्रिगरिंग मेथड यूज कर रहे हैं, इसलिए हमारा ये, ये टर्न ऑन करना इसको ईजी हो जाता है, इसलिए यहाँ पर इसको बोल रहे हैं ईजी टू टर्न ऑन। क्यों? पांच तरीके की ट्रिगरिंग होती है हमारी, voltage triggering, gate triggering, thermal triggering, dV upon D T triggering और एक light triggering. Triggering circuit are simple, simple simple connection है उसमें प्रोवाइड करने के लिए, तो यहाँ पर triggering circuit is simple. It can be protect with the help of fuse, ठीक है। यहाँ पर हम फ्यूज यूज करते हैं किस लिए, कि हमारा एस सी आर डैमेज ना हो। सेकंड क्या है, थर्ड नेक्स्ट पॉइंट क्या है, we can control the power delivered to the load. We can control the power delivered to the load. Actually में क्या है कि यहाँ पर जो एसी सप्लाई होती है उसका जो ग्राफ बनता है उसमें एक ट्रिगरिंग फायरिंग एंगल होता है। फायरिंग एंगल का मतलब कि जैसे मान लीजिए कि ये हमारा एक साइन वेव है, क्लियर। अब हमें एस सी आर यहाँ से स्टार्ट नहीं करना है, हमें यहाँ से स्टार्ट करना है। It means ये हमारा फायरिंग एंगल है, यहाँ से स्टार्ट करना है, तो हमारा एस सी आर यहाँ से स्टार्ट होगा इस तरह से। ये ये आउटपुट में हमें वेव फॉर्म प्रोवाइड करेगा। तो this is a firing angle. तो इसलिए यहाँ पर ये कह रहा है it can control the power delivered to the load. Load कह रहा है कि हमें ये अल्फा टू फाई, ठीक है, ये फाई, ये वन फाई को हम वन एट्टी डिग्री बोलते हैं, तो अल्फा अल्फा का एंगल कुछ है मान लीजिए कि थर्टी, तो यानी कि थर्टी डिग्री से लेके वन एट्टी डिग्री तक आपको आउटपुट प्रोवाइड करना है। रेस्ट वन वन जीरो डिग्री से लेके थर्टी डिग्री तक कोई आउटपुट हमें नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पर फायरिंग एंगल डिसाइड कर देते हैं, यानी कि गेट को इतने एंगल पर हम लॉन्च करते हैं या ट्रिगर करते हैं तो हमारा एससीआर इसी एंगल से स्टार्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर ये कंट्रोलिंग भी ईजी है क्योंकि power deliver to the load कंट्रोल कर सकते हैं थ्रू द गेट, गेट या triggering method. We can use in high frequency. Actually में क्या होता है उनकी जो हमारी फ्रीक्वेंसी है वो नॉर्मल केस में, नॉर्मल डायोड में बहुत लो फ्रीक्वेंसी रहती है, 50 हर्ट्ज रहती है, but in the S C R हमें एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है कि अगर फ्रीक्वेंसी आपकी बहुत ज़्यादा है, इट मीन्स किलो हर्ट्ज में है, 1 किलो हर्ट्ज, ठीक है, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी अगर ये होती है, ठीक है, तो ये इस तरह की फ्रीक्वेंसी हमें मिल रही है किलो हर्ट्ज में। तो एक्चुअली में क्या होता है कि जब रेक्टिफिकेशन प्रॉपर्टी आती है तो ये पॉजिटिव साइकिल में तो चला गया, और जब इसको निगेटिव साइकिल अगेन पॉजिटिव देना होता है तो ये थोड़ा सा नीचे चला जाता है और फिर ऊपर आता है, फिर थोड़ा सा नीचे चला जाता है, फिर ऊपर आता है। तो इस तरह की ये हमारी इस पोर्शन की ये नेगेटिव नेगेटिव क्लिप प्रोवाइड करता है। अगर ये यहाँ पर हाई स्विचिंग स्पीड प्रोवाइड नहीं करेगा तो इस तरह की हमें ये दिक्कतें देगा। तो ये हमारा एससीआर जो होता है वो हाई स्पीड स्विच होता है और स्विचिंग स्पीड बहुत अच्छी होती है इसकी। तो ये हमें केवल पॉजिटिव साइकिल में ही हमें वेव को प्रोवाइड करेगा, ठीक है। पावर सप्लाई हमारी पॉजिटिव साइकिल में ही देगा, नेगेटिव साइकिल में नहीं जाएगा, नॉइस प्रोवाइड नहीं करेगा, नॉइस नहीं देगा। Okay, thank you.